Hello, happy Krishna Janmashtami to all of my lovely friends and my all students. I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं और जन्माष्टमी बहुत अच्छे से एंजॉय करने वाले हैं और थोड़ा पढ़ाई भी कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आज का जो लेक्चर है क्लास फोर का है, कंप्यूटर का लेक्चर चैप्टर टू हम स्टार्ट करेंगे और इसे सिर्फ क्लास फोर के बच्चे ही नहीं, ये तो सिलेबस है क्लास फोर का, लेकिन इसमें बेसिक है जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आता है, तो आप सभी लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, आप सब लोग इसे देख सकते हैं। ठीक है, आज का हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे चैप्टर टू। चैप्टर वन हम फिनिश कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर में। अगर आप लोगों ने वो लेक्चर नहीं देखा है तो एक बार वो लेक्चर आप लोग ज़रूर विजिट करिए, जिससे आपका चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट हो जाए। ठीक है, चलिए देखते हैं चैप्टर टू में क्या है। Working with Windows seven. Chapter two में हम पढ़ेंगे Windows 7 पे वर्क करना सीखेंगे। ठीक है, और Windows 7 के बारे में कंप्लीट एनालिसिस हम इस चैप्टर में करने वाले हैं। आइए जानते हैं Windows 7 के बारे में। An operating system is an interface between the hardware and the user. ये क्या है, Windows 7 क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, Windows 7 आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि यूज़र यानी जो कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं और हार्डवेयर के बीच में इंटरफेस का काम करता है, एक मीडियम का काम करता है। ठीक है, माध्यम का काम करता है। It makes our PC live and helps to run different application. ये कंप्यूटर को में हेल्प करता है। लाइव का मतलब क्या, अब यहाँ पे लाइव का मतलब ये है कंप्यूटर अलग अलग टाइप के जो एप्लीकेशन है उन्हें रन करने में हेल्प करता है। ठीक है, it coordinates and manage the activities of a computer just like the principal of a school manages all the activities running in a school. ये हमारे हमारे कंप्यूटर की एक्टिविटी को मैनेज करता है। ठीक है, हेल्प करता है, एक्टिविटी को मैनेज करता है। जैसे एक स्कूल का प्रिंसिपल जब स्कूल में जो भी एक्टिविटी चल रही होती है उसको मैनेज करते हैं ना स्कूल के प्रिंसिपल, उसी तरीके से आपका जो Windows 7 है ये कंप्यूटर की जो सारी एक्टिविटी होती है उसे मैनेज करता है, कोऑर्डिनेट करता है। ठीक है, Windows 7 is a G U I, graphical user interface operating system. आपका जो Windows 7 है ये क्या है, एक graphical user interface operating system है। फ्रेंड्स, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का मतलब क्या है, इसमें पिक्चर के फॉर्म में आइकन्स होते हैं ना, इसलिए इसे ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस कहते हैं। आगे दिया होगा detail. It provides graphical component to the user to interact with computers. ये क्या करता है, ग्राफिकल कंपोनेंट्स यानी जो आइकन्स होते हैं वो ग्राफिक के फॉर्म में, पिक्चर के फॉर्म में होते हैं कंप्यूटर में, जिससे हम इंटरेक्ट करते हैं। ठीक है, जो लोग भी कंप्यूटर यूज़ करते हैं वो इसे इंटरेक्ट करते हैं। इसे देख के, आइकन को देख के हम समझ जाते हैं कि ये किसी गैलरी का है या फिर ये एडिट करने का है, पेंट करने का है। ये आइकन पे, आइकन देख के हम समझ जाते हैं, उस पर उसी टाइप की पिक्चर होती है। ठीक है, it provides commands In the shape of menu and other graphical object like icon. इसमें इसके जो कमांड्स होते हैं वो भी ग्राफिक के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। अब जैसे जो अगर हमें ए बी सी डी या फिर हमें अल्फ़ाबेट का है तो उस पर अल्फ़ाबेट का आइकन पे ए लिखा होता है ना, और इसी तरीके से सारे आइकन जो जिस चीज़ का आइकन है उस पर उस टाइप का ग्राफिक है, उस टाइप की पिक्चर होती है जिससे हम समझ जाते हैं, ठीक है। Using mouse pointer we can easily use these object to get our work done. हम माउस पॉइंटर का यूज़ करके इस आइकन पे क्लिक करके अपना वर्क आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आइकन होता है, हमें ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हमें समझ में आ जाता है ये किस चीज़ का आइकन है, इससे क्या वर्क होता है, ठीक है। Because of this graphical component it, it is called graphical user friend use user interface, ठीक है। ये जो ग्राफिकल कंपोनेंट कंपोनेंट्स हैं, यानी ये जो ग्राफिकल जो आइकन होते हैं, इसकी वजह से ही इसे हम कहते हैं जी यू आई ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, ओके। आइए देखते हैं features of Windows 7। Windows 7 was created in 2009। Windows 7 कब कब क्रिएट किया गया था? 2009 में, 2009 में, ठीक है। This version is much different from its preceding versions and is advanced too. ये जो वर्जन है Windows 7 का, जो 2009 में क्रिएट किया गया, ये प्रीवियस यानी जो पहले जो इसका वर्जन था उससे बहुत ही अच्छा है और बहुत ही एडवांस वर्जन है, ठीक है। Windows 7 operating system has become very popular because of the following features. आपका जो Windows 7 है ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ इन फीचर्स किस किस फीचर्स की वजह से, आइए जानते हैं। सबसे पहला फीचर क्या है? Windows 7 has a very attractive look with new colourful themes, desktop backgrounds and screen savers. जो आपका Windows 7 है इसकी जो थीम है वो बहुत ही अट्रैक्टिव है और बहुत ही कलरफुल है, और इसका जो डेस्कटॉप बैकग्राउंड स्क्रीन सेवर ये क्या है, बहुत ही अट्रैक्टिव लुक है, कलरफुल थीम है, और ये है इसका पहला फीचर, ठीक है। ये जो हम फीचर पढ़ रहे हैं वो कौन सा फीचर है? Windows 7 जिस वजह से बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ है वो फीचर्स हम देख रहे हैं। पहला हमने देख लिया, अब सेकंड फीचर देखते क्या है। The task bar of Windows 7 is more flexible and application oriented. जो Windows 7 का टास्क बार है वो बहुत ही इजी टू यूज़, मतलब आसानी से हम यूज़ कर सकते हैं और एप्लीकेशन ओरिएंटेड है, ठीक है। We can pin our favourite programs on the task bar for easy access. हम अपने जो भी हम कोई भी अगर वर्क कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी प्रोग्राम हमारा फेवरेट है उसे हम पिन कर देंगे, वो टास्क बार में सेव रहेगा, ठीक है। तो उसे हम आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। जैसे हमने कोई वेबसाइट विजिट किया या हमने कोई पेज सर्च किया, ठीक है, अपने साइंस का कोई पेज सर्च कर लिया, आपको वो अच्छा लग रहा है, ठीक है, तो उसे आप पिन करके टास्क बार टास्क बार में सेव कर सकते हैं, जिससे आपको बाद में वो ढूंढना नहीं पड़ेगा, आप वहाँ से जाके डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं, डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, ठीक है।
One second, it has a new start button and a start menu. इसमें एक न्यू स्टार्ट बटन होता है और एक स्टार्ट मेनू होता है, ठीक है। Windows 7 कैन परफॉर्म, ये थर्ड फीचर देख रहे हैं हम, Windows 7 can perform more than one task at a time. Windows 7 पे आप एक ही समय पे एक से अधिक काम कर सकते हैं, मतलब सिर्फ एक ही काम नहीं करेंगे, आप एक साथ कई सारे वर्क कर सकते हैं। जैसे for example we can type letters in M S Word while enjoying music using Windows Media Player. Example में ये है कि हम एम एस वर्ड पे कुछ भी अगर टाइप कर रहे हैं तो उसके साथ साथ हम बैकग्राउंड में म्यूज़िक भी चला सकते हैं। आप कंप्यूटर पे कर रहे हैं, अपने पीसी पे कर रहे हैं, लैपटॉप पे वर्क कर रहे हैं, अगर आप एम एस वर्ड में कोई टाइपिंग का वर्क कर रहे हैं, कोई लेटर टाइप कर रहे हैं, साथ में आप म्यूज़िक भी चला सकते हैं, वीडियोस भी चला सकते हैं, और ऐसा हम करते भी हैं, है ना। कोई भी एप्लीकेशन हम Windows 7 पे कोई भी वर्क कर रहे हैं, साथ में म्यूज़िक भी प्ले करते हैं, म्यूज़िक भी चल रहा होता है, हम काम भी कर रहे होते हैं। इस, इस, इस वजह से हम क्या कह सकते हैं, Windows 7 एक पे एक साथ हम कई सारे टास्क परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फीचर इसका क्या है, the gadget provide information and are fun to use. और जो गैजेट क्या है, प्रोवाइड करता है इंफॉर्मेशन और फन टू यूज, इस्तेमाल करना भी इसका बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। इसके, इसके जो गैजेट जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं वो बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है। तो show desktop button on the task bar, minimize all open windows and display the desktop. इस डेस्कटॉप जो डेस्कटॉप बटन शो करती है उसमें मिनिमाइज होता है, ठीक है। On the task, task bar minimize all open windows and display the desktop. हम मिनिमाइज बटन से टास्क बार में सभी जो विंडोज़ है उसे मिनिमाइज कर सकते हैं, ठीक है। बस इसका फीचर इतना ही है। और ये जब भी हम कोई अप, अप, अगर आपने एम एस वर्ड ऊपर होता है ना, माइनस प्लस एंड क्रॉस का मिनिमाइज भी कर सकते हैं, तो टास्क बार में नीचे आ जाता है एक छोटे से आइकन में, ठीक है। फिर उस पर हम क्लिक करके वापस से उस पर काम कर सकते हैं, फिर से डेस्कटॉप उसको शो करने लगता है, डेस्कटॉप बटन पे नीचे शो करता है, ठीक है। उस पर क्लिक करके हम डायरेक्ट फिर एम एस वर्ड ओपन कर सकते हैं, हमें सीधे क्लोज करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो ये सब इसके फीचर्स थे जिसकी वजह से Windows 7 काफ़ी पॉपुलर हुआ, क्योंकि यूज़ करने ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसलिए पॉपुलर हुआ क्योंकि यूज़ करने में बहुत ही इजी है। इस पर ग्राफिकल जो आइकन्स होते हैं वो आसानी से समझ में आ जाते हैं, इसके लिए हमें कुछ भी, अ, शॉर्टकट कीज़ लर्न करके नहीं रखना पड़ता है, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे introduction to the desktop. Desktop क्या होता है इसका पूरा इंट्रोडक्शन हम देखेंगे, ठीक है। अच्छे से आप लोग पढ़ाई करिए और चैप्टर फर्स्ट आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो उसे जाके देख लीजिए, ठीक है। अगर आप लोग को लेक्चर पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले अगर चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और आपका सिलेबस देखिए वन बाई वन आपका सिलेबस चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट हुआ, ऐसे ही करके आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट होगा। आप परेशान मत होइए, आप लोग आप लोग बस चैनल पे बने रहिए, विजिट करते रहिए, पढ़ते रहिए, आपका पूरा सिलेबस मैं कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है।
एक वन मिनट, हम ब्रेन बॉक्स तो देखना भूल ही गए। Linux is also very popular operating system, ये भी आप लोग जान लीजिए। लाइनक्स जो है वो बहुत ही, ये भी Windows 7 तो पॉपुलर है ही, लाइनक्स भी बहुत ही पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। ये फ्री ऑफ कॉस्ट में अवेलेबल है, मतलब ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, अवेलेबल है, ठीक है। चलिए आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, bye bye, happy Janmashtami to all of you.